यह मेरा सोभाग्या है कि जब मैं उत्तर प्रदेश में मुख्या मंत्री बना आधनिये प्रधान मंत्री जी ने जब मुझे दाहित दिया तो मैं आगरा गया था तो आगरा मैं एक म्यूजियम बन रहा था उसका नाम था मोगल म्यूजियम मैंने का भी मुगल मुजियम आज के दिन पे मैंने का इसका नाम चत्रपती सिवाजी महराज का मुजियम रखो हमारा समंद चत्रपती सिवाजी महराज से है हमारा समंद मुगलों से नहीं है और इसने चत्रपती सिवाजी महराज के नाम पर जाना जाएगा ये मियुजियम और छत्रिमपती सिवाजी महराज की स्मिर्तियों को वहाँ पर सजोने का कार ये पुरी भव्यता के साथ आज हम लोग उसको आगे बढ़ाने का काम कर रहा है आदमिये प्रधान मंत्री जी ने उत्तर प्रदेश में एक डिफेंस कोरिडोर की गोचना की एक डिफेंस कोरिडोर भी छत्रपती सिवाजी महराज को ही समर्पित है भारत की रक्सा सेनाएं आत्म निर्भरता की लक्से को प्राप्त होंगी इस दिसामें कार्य भी वहाँ हो रहा है तो यहाँ पे तो सक्तियां भी जुड़ रही है और पुझे संतों के माध्यम से भी भक्ति भी आपस में एक दूसरे का सानिध्य प्राप्त कर रही है और इसी का पेढ़ाम है जब इस सक्ति मिलेगी भक्ति और सक्ति का अद्बुत संगम होगा तब पांसो वर्सों की गुलामी की दास्ता से मुक्त होकर कर युद्या में राम मंदिर का भव्य अद्बुत छणभी वा अलोकिक छणभी हम सब को देखने को प्राप्त होता है हमारे पुज्य संतजान मंच पर भी बैटे हैं सामने भी बैटे हैं इनके सानिध्य में प्रधान मंत्री मोदी जी के करकमनों से उनके परम पुरसार्थ से 22 जनवरी 2024 की जोती थी हम सब को अयोध्या धा में देखने को मिली थी अद्बुत है और यह नई योध्या यह भव्य देव्य और नभ्य योध्या आप सब को भी अपनी ओर आमंतित कर रही है और उसी आमंतन के साथ आज हम सब पोजे स्वामी गोविन देव गिरी जी जिन्होंने अपने ले नहीं सनातन बैदिक धर्म के लिए अपना सब कुछ समर्पित कर दिया पुरी देश के अंदर पुरी दुनिया के अंदर बैदिक पाड़ सानाओं की अस्थापना करके सिमत भगवत गीता के संदेश को जन जन तक पहुचाने के लिए बेद पाठी एक लंबी परंप्रा को देश को दे करके यह देश बेदों का मार्ग दर्शन पराप्त करेगा जो कार मध्यकाल में समर्थ गुरू रामदाश जी ने छत्रपती स्वाजी महराज का मार्ग दर्शन करके किया था वकाम आज गोविन्द देव गिरी जी के सानिद्य में इस महराज़्ट के अंदर देश के अंदर दुनिया के अंदर हर सनातन धर्मावलिंग बी के मन में इस भाव को पैदा करने के लिए उनके सानिद्य में निरंतर चला है